आपको दे रहे हैं। सबसे पहले रुख करते हैं गिरिडीह का। सहयोगी अरविंद हमारे साथ मौजूद है। गिरिडीह के राजधनवार छठ घाट पर इस वक्त आप मौजूद है। अरविंद, क्या तस्वीरें दिखा पा रहे हैं, तैयारियां कैसी हैं?
देखिए रायदा, मैं बता दूं कि मैं इस वक्त मौजूद हूं गिरिडीह का ऐतिहासिक राजधनवार छठ घाट पर, जहां पर भव्य और अलौकिक सजावट की जाती है। न सिर्फ झारखंड बल्कि पूरे बिहार, झारखंड बिहार में ऐसी सजावट कहीं नहीं होती है। और इस सजावट, अलौकिक सजावट को देखने के लिए भारी संख्या में लोग यहाँ पहुँचते हैं। एक बार आपको दृश्य दिखाना चाहते हैं राजधनवार छठ घाट का, थोड़ा सा आप लोग जगह बना दें। आप देख सकते हैं कि ये भव्य काल्पनिक लकड़ी का पुल बनाया गया है, उसके पीछे भव्य प्रवेश द्वार बनाया गया है राज सिंहासन का, बीच में शिवलिंग है। उसके बाद ये आप देख सकते हैं कि मंदिर का आकार दिया गया है जो केदारनाथ का दृश्य है। इसी तरह से पूरे छठ घाट को, जो राजधनवार छठ घाट है, उसे सजाया संवारा गया है। और इस आकर्षक सजावट को देखने के लिए काफ़ी संख्या में श्रद्धालु आते हैं। पूरे इलाके कहा जाए कि चार किलोमीटर के एरिया को सजाया संवारा गया है, कुरुक्षेत्र बनाया गया है। इन तमाम चीज़ों को यहाँ पर उकेरा गया है आकृति को, ताकि भव्यता और बढ़े। तो राजधनवार छठ घाट अलौकिक सजावट के लिए जाना जाता है रायदा, और इस वक्त बहुत अच्छी सजावट की गई है। और इसे देखने के लिए ना सिर्फ झारखंड, बिहार, बाकी बंगाल के समेत आसपास के जिलों से लोग आते हैं। हमारे साथ कमेटी के लोग, हम जानना चाहेंगे इस वक्त क्या मुख्य आकर्षण है यहाँ का।
मुख्य आकर्षण है काल्पनिक पुल बना हुआ है जो कि देखने लायक है, आप देख भी सकते हैं। और इधर का जो सामने मंदिर बना हुआ है, चारों धाम का मंदिर है। ये ऐतिहासिक राजा घाट का राज छठ, राज धनवार का राज छठ घाट है ये। और इसमें जो अपने श्रद्धा से अच्छा से जो मांग ले उसको सब पूरा करते हैं यहाँ की छठ मैया।
मन्नत पूरी होती है।
मन्नत पूरी होती है।
तो रायदा मन्नत पूरी होती है इस घाट पर। यही कारण है कि यहाँ भव्य अलौकिक सजावट की जाती है। यहाँ के समिति में अनूप संथालिया समेत तमाम लोग, जयप्रकाश गुप्ता हो, बालेश्वर मोदी हो, मुन्ना जी हो, गोपाल साहब हो, सारे लोग लगे हुए हैं। और डेढ़ महीने का इन लोगों का मेहनत का फल। हमारे कुछ श्रद्धालु भी हैं, हम जानना चाहेंगे यहाँ आने के बाद कैसा लगता है और सजावट को देखकर आप क्या महसूस करते हैं?
छठी मैया की जय। मैं पहले अपना बात रखना चाहता हूँ कि राजधनवार में जो छठ पूजा है वह झारखंड में एक अलौकिक स्थान रखता है। और जो लोग यहाँ आते हैं लाखों के संख्या में दो दिन लगातार लोग आते हैं और यहाँ से जाते हैं और सबका मनोकामना पूरा होता है। और आज इस पावन पर्व पर हम लोग छठ के लिए राजधनवार घाट पर हम लोग हैं और हम लोग जब तक यहाँ मेला ख़त्म नहीं होता है तब तक हम लोग यहीं पर अपना स्थान जमाए रहते हैं।
रखते हैं। तो रायदा देख सकते हैं सुरक्षा की व्यापक व्यवस्था की गई है। कल पुलिस कप्तान सुरेंद्र झा खुद आए और यहाँ सुरक्षा का जायजा लिया।
300 पुलिस जवानों को लगाया गया है, जो कमेटी के लोग अपने वॉलेंटियर को लगाए हुए हैं। तो जो लाखों लोग यहाँ पर पहुँचेंगे आज शाम से कल रात तक। मैं बता दूं, पारण के बाद छठ खत्म हो जाता है, लेकिन यहाँ पारण के रात में भी मेला लगता है और दूर दराज से लाखों लोग आते हैं। तो जो दो दिन तक अभी मेला रहेगा, हालांकि मेला कल से ही शुरू हो गया था खर, खरना के साथ ही, तो जो भव्यता है उसे देखने के लिए लाखों लोग आते हैं। और अभी जो स्थिति है कि लोग अभी से ही कतार में आने लगे हैं। छठ घाट को सजाया संवारा गया है। एक बार हम दिखाना चाहेंगे छठ घाट को, जैसा आप लोग किनारे जाए, छठ घाट को व्यापक रूप से सफाई की गई है। आज पुलिस के जवानों ने छठ घाट में सफाई अभियान चलाया और कचरे को साफ किया। कहा, कहा जा सकता है कि पुलिसिंग जो पब्लिक के साथ मिलकर पुलिस का एक नया रिश्ता बनाने की पहल है, उसके तहत आज सफाई अभियान कराई गई। तो पूरा छठ घाट कहा जाए कि छठ मैया जो आस्था का लोक पर्व है उसको लेकर राजधनवार के लोग पूरे डूबे हुए हैं। पूरे धनवार को दुल्हन की तरह सजाया गया है और आ, कहा राजधनवार छठ घाट में जो अलौकिक सजावट उसे देखने के लिए अभी से ही लोग आने लगे हैं। जी रायदा।
के माध्यम से अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं कि इस तरीके से राजधनवार का ये छठ घाट खूबसूरती से सजाया गया है, एक स्वरूप दिया गया है केदारनाथ मंदिर का, जिससे इसकी भव्यता देखती ही बन रही है। सुरक्षा के भी काफी इंतजाम किए गए हैं। अरविंद आपके पास वापस आएंगे। सहयोगी अंजनी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है हटनिया तालाब से। अंजनी, हटनिया तालाब में ही आज राज्यपाल पहुंचेंगी अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ देने के लिए।
हटनिया तालाब जो है बेहद खास है। यहाँ आम से लेकर खास लोग आते हैं और चार बजकर पचास मिनट में राज्यपाल डॉक्टर द्रौपदी मुर्मू यहाँ पहुँचेंगी और यहाँ पंद्रह मिनट यहाँ रुकेंगी, अर्घ देंगी और उसके बाद फिर वापस राजभवन की ओर राजभवन जाएंगी। तो ये एक ताज़ा अपडेट अभी अभी मिला है। तो कुल मिलाकर ये ज़रूर कहेंगे कि राज्य सरकार के जितने आला अधिकारी हैं, तमाम लोगों के घर में जहां पूजा हो रही है, सभी लोग यहां पहुंचते हैं और यहाँ यहाँ अर्घ देते हैं। इसके साथ साथ कई राजनीतिक दलों के लोग भी इस हटनिया तालाब में आते हैं। तो रास्ता हम थोड़ा यहाँ यहाँ की जो तस्वीर है वो दिखलाना चाहेंगे कि यहाँ का जो यहाँ का जो दृश्य है वो आ, हमारे जो दर्शक हैं देख सकते हैं। आ, ये देखिए खूबसूरत पानी जो है पूरी पूरी रांची में आप घूमेंगे तो सबसे साफ पानी जो है इस हटनिया तालाब का है। इसमें काफ़ी साफ सुथरा है और बैरिकेटिंग कर दी गई है। यहाँ आप देख सकते हैं जो बांस लगाया गया है उसके आगे जाना खतरा है। जिस तरह से बताया गया है कि आगे यदि कोई बढ़ता है तो आगे पंद्रह फुट गड्ढा है, तो इसलिए जो भी लोग यहाँ हटनिया तालाब आएंगे उनको इस बैरिकेटिंग से आगे नहीं जाना होगा, क्योंकि सुरक्षा के ख्याल से यहाँ ये चीज़ें लगाई गई हैं। और इसके साथ साथ हम थोड़ी तस्वीर इस तरफ भी दिखलाना चाहेंगे कि अभी ये मुख्य द्वार है और इसी मुख्य द्वार से लोग जो छठ व्रती हैं वो यहाँ आएँगे और फूलों से सजाया गया है और ग्रीन जो कारपेट है वो पूरे गेट से लेकर यहाँ जो मुख्य द्वार है वहाँ तक आप जो ग्रीन कारपेट है वो देख सकते हैं। तो यहाँ धीरे धीरे जो सुरक्षा कर्मी भी हैं वो भी यहाँ धीरे धीरे पहुँचना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि यहाँ राज्यपाल डॉक्टर द्रौपदी मुर्मू पहुँचेंगी। और इस बार एक व्यवस्था की गई है राजदा कि जो जो छठ व्रती जो यहाँ पूजा करते हैं उसके बाद यहाँ हर जगह जो है वस्त्र बदलने के लिए छोटा छोटा केबिन बनाया गया है। ये एक अच्छी पहल है। रांची के तमाम जो तालाब हैं वहाँ नगर निगम की तरफ से ऐसी व्यवस्था की गई है ताकि जो भी माँ बहनें पूजा करें उन्हें किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं हो। तो एक ये ऐसा पहली बार किया गया है। तो कुल मिलाकर ये जरूर कहा जा सकता है कि अब थोड़ी देर के बाद जो छठ व्रती हैं उनका यहाँ पहुँचना जो है वो शुरू हो जाएगा। ऐसे कुछ लोग यहाँ पहुँचे हैं और अब जो है कुछ लोग जगह भी मतलब पहले से ऑक्यूपाई कर रहे हैं क्योंकि भीड़ काफ़ी होती है। और ऐसे में सभी लोगों को ये होना चाहिए कि सबों को जगह मिले और सभी लोग जो हैं अच्छे तरीके से यहाँ पूजा कर सके, सूर्य भगवान को अर्घ दे सके। तो यहाँ तमाम जो कार्यकर्ता हैं वो लोग भी यहाँ तैनात हैं और सुरक्षा व्यवस्था भी जो है धीरे धीरे यहाँ बढ़ा दी जाएगी। तो यहाँ हटनिया तालाब में जो व्यवस्था है काफ़ी अच्छी है।
हमारे साथ बने रहे सहयोगी आकाश भार्गव भी बड़ा तालाब से इस वक्त हमें तस्वीरें दिखाने की कोशिश करेंगे। आकाश, बड़ा तालाब की स्थिति अभी कैसी है? क्योंकि लगातार वहाँ पर गंदगी का अंबार था, जलकुंभी से पूरा जो तालाब था वो भरा था, अभी क्या तस्वीरें हैं?
जी देखिए राजदा, में बड़ा तालाब नहीं बल्कि बोड़िया नदी के किनारे खड़ा हूँ, जिसको पोटपोटो नदी भी कहते हैं, और यहाँ पर स्थानीय लोगों के स्तर से छठ की तैयारियाँ की गई हैं।
जी।
हालाँकि बड़ा तालाब की जिम्मेवारी पूरी तरह से रांची नगर निगम की है और रांची नगर निगम अपनी अपने वादों को पूरा कर पाने में सफल नहीं रहा। लेकिन यदि बात करें आम लोगों की या छठ व्रतियों और श्रद्धालुओं की, तो उन्होंने अपने प्रयास से काफी कुछ किया है। आप तस्वीरों में देख सकती हैं, ये पोटपोटो नदी का घाट है, बेहद सुंदर और खूबसूरत घाट है। हालाँकि यहाँ बहुत ज्यादा साज सज्जा नहीं की गई है, लेकिन घाट बहुत ही सुंदर और, और साफ सुथरा नजर आ रहा है, जहाँ आकर के लोग भगवान भुवन भास्कर को अर्घ्य अर्पित करेंगे। अभी श्रद्धालुओं का आना शुरू नहीं हुआ है, लेकिन अब से कुछ देर बाद श्रद्धालुओं का आना शुरू हो जाएगा। और छठ सीधे सीधे प्रकृति की आराधना है, जिसमें भगवान सूर्य की पूजा की जाती है और सभी जानते हैं कि सूर्य की रोशनी के बगैर जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती। उसी तरह से साफ पानी के बगैर भी जीवन की कल्पना नहीं की जा सकती है। और सबसे खास बात यह है कि ज्यादातर व्रती जो है आज की तारीख में मजबूर है कि वो तालाबों में जाएं, लेकिन क्योंकि साफ बहता पानी उन्हें नहीं मिलता है। लेकिन यहाँ पर पूरी तरह से साफ और निश्चल कलकल कर बहती इस नदी की सबसे बड़ी खासियत यह है कि यदि आप इसमें एक सिक्का भी उछाल दें तो वह साफ साफ नजर आता है, आप उसे साफ साफ देख सकती हैं। तो यहाँ की सबसे बड़ी खासियत यही है। और स्थानीय युवाओं ने अपने प्रयास से इस पूरे घाट को तैयार किया है और यहाँ पर जगह जगह पर चेंजिंग रूम भी बनाए गए हैं जहाँ व्रती जो है अपने वस्त्र बदल सकेंगी, क्योंकि वस्त्र बदलने में व्रतियों को परेशानी होती है, इसलिए यहाँ पर कई कई सारे चेंजिंग रूम बनाए गए हैं जहां वस्त्र चेंज किया जा सकता है। और यह घाट काफी लंबा चौड़ा है, यह घाट पुल के उस ओर भी दूसरी ओर भी काफी दूर तक आपको देखने को मिलता है, जहां काफी बड़ी संख्या में सिर्फ न सिर्फ आसपास के लोग आते हैं बल्कि रांची से भी लोग पहुंचते हैं ताकि यहां बहते कलकल पानी में भगवान भुवन भास्कर को अर्घ्य अर्पित कर सकें। और यहाँ यह कच्चा घाट है, यहाँ पर किसी सरकार के स्तर से या प्रशासन के स्तर से कोई व्यवस्था नहीं की गई है, बल्कि स्थानीय युवाओं ने ही यह सारी व्यवस्था की है। और आम लोग, आम व्रती जिन्हें छठ करना होता है, उन लोगों ने खुद से मिलकर के इस घाट को तैयार किया है। लेकिन कुल मिलाकर के देखें तो सबसे ज्यादा महत्व बहते हुए पानी का होता है और भगवान भुवन भास्कर के सबसे पहले दर्शन का होता है। आज तो हालांकि अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ्य अर्पित किया जाता है, और लेकिन वहाँ साफ व्यू मिले यह भी व्रतियों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है, महत्वपूर्ण होता है। तो यहाँ पर वो सारी सुविधाएं मौजूद हैं, वो सारी चीजें देखने को मिलती हैं जो आम व्रती चाहते हैं। तो इसलिए इस लिहाज से देखा जाए तो यह व्रतियों के लिए एक आइडियल डेस्टिनेशन हो सकता है। राजदा,
बिल्कुल, शहर से थोड़ी दूरी है और स्थानीय युवकों ने वहां पर साफ सफाई का काम किया है, लेकिन अगर सुरक्षा के दृष्टिकोण से देखें आकाश, तो वहां पर क्या इंतजाम दिख रहे हैं?
दृष्टिकोण से यदि हम बात करें तो सुरक्षा के भी यहाँ पुख्ता इंतजाम रहते हैं। स्थानीय थाना के स्तर से सुरक्षा मुहैया कराई जाती है। इसके अलावा यहाँ जो स्वयंसेवक हैं, जो छठ पूजा समिति से जुड़े हुए लोग हैं, वो लोग यहाँ पर लोगों को सुरक्षा देने का काम करते हैं। जी, आप लोगों से पहले भी बात हुई थी, आप लोगों ने ही अपने प्रयास से, अपने मेहनत से ये सारी व्यवस्था की है। अभी एक सवाल ये है कि प्रशासन के स्तर से तो प्रॉपर सुरक्षा दी नहीं जाती है, फिर सुरक्षा की व्यवस्था आप लोग कैसे करते हैं?
आ, पहला तो कांके थाना और बरियातू थाना में आवेदन दिया जाता है और करीब चार का चार चार जवान दोनों भेजते हैं। उसके अलावा हमारे ग्रामीण भाई जो हमारे सदस्य हैं, हमारे बड़े भाई लोग हैं, वो लोग सारे मदद करते हैं, खासकर ट्रैफिक को संभालने के लिए।
तो क्या क्या यहाँ भी ट्रैफिक की समस्या उत्पन्न हो जाती है?
काफ़ी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि काफ़ी दूर दूर से हर दिन लोग इस रास्ते से आना जाना करते हैं और उनको भी रास्ता देना है और यहाँ आप जो भी छठ व्रती जो आ रहे हैं उनको भी व्यवस्था देना है, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा हम लोगों को कड़ा मेहनत करना पड़ता है।
जी राजदा, तो जहां तक सुरक्षा से जुड़ा जुड़ा हुआ आपका प्रश्न था उसका जवाब शायद आपको मिल गया कि स्थानीय ग्रामीण ही सारी व्यवस्था करते हैं।
जी
प्रशासन के स्तर से महज चार जवान, जैसा कि ये बता रहे हैं, चार चार जवान दोनों ही थानों से इन्हें मुहैया करा दिया जाता है, तो ये पर्याप्त नहीं है, इसलिए ग्रामीण यहाँ सारी व्यवस्था खुद से करते हैं।
बिल्कुल
चेंजिंग रूम की बात हो, घाट तैयार करने की बात हो, साज सज्जा की बात हो, हालांकि इनके पास उतने बड़ा बजट नहीं होता है कि ये बहुत ज्यादा खूबसूरत ढंग से इसे सजा सके और न ही कोई बाहरी मदद इन्हें मिलती है, लेकिन फिर भी अपने प्रयास से ये जो करते हैं सचमुच सराहनीय है। और जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूं कि छठ में सबसे ज्यादा महत्व साफ पानी का है, तो इस नदी का पानी बेहद साफ और स्वच्छ है, यहाँ तक कि इसे पिया तक जाता है, आसपास के लोग इस पानी को पीते भी हैं। तो इस लिहाज से देखा जाए तो यह एक आइडियल डेस्टिनेशन, मैं फिर दोहराता हूं, व्रतियों के लिए हो सकता है।
जी
राजदा।
बिल्कुल ऐसे ऐसी ऐसी जो चीजें हैं वो सामने आती है। ग्रामीण इलाकों में, शहरी इलाकों में भी ऐसी तस्वीरें हमें देखने को मिलनी चाहिए स्थानीय लोगों के मदद के द्वारा, जहां पर छठ घाट की साफ सफाई की गई है। हालांकि नगर निगम थोड़ी सुस्ती के साथ ही, लेकिन अब चूंकि छठ घाटों की जो, जो, जो काम है, आज अस्ताचलगामी सूर्य को अर्घ देना है, इसके लिए तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। गिरिडीह से सहयोगी अरविंद भी हमारे साथ है। अरविंद, सुरक्षा के क्या इंतजाम वहां पर दिख रहे हैं, क्योंकि बड़े पैमाने पर श्रद्धालु छठ व्रती वहां पहुंचते हैं। शायद अरविंद तक आवाज नहीं पहुंच रही है। अंजनी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं हटनिया तालाब से। अंजनी, सुरक्षा के इंतजाम कैसे दिख रहे हैं वहां पर?
देखिए, यदि हटनिया तालाब में यदि सुरक्षा की बात करेंगे तो यहाँ पर बैरिकेटिंग जरूर कर दी गई है और उस बैरिकेटिंग से जो है आगे किसी भी श्रद्धालु को या जो छठ व्रती हैं उन्हें जाने की इजाज़त इसलिए भी नहीं है। और लोग बता रहे हैं कि उसके आगे काफ़ी गड्ढा है और यहाँ पे बोर्ड भी लगाया गया है और जिस तरह से बताया गया है कि एनडीआरएफ की जो टीम है वो भी यहाँ थोड़ी देर के बाद पहुँचेगी और ऐसे पुलिस प्रशासन के तरफ से जो है सुरक्षा व्यवस्था धीरे धीरे बढ़ाई जा रही है, क्योंकि यहाँ राज्यपाल महोदया यहाँ पे चार बजकर पचास मिनट में आएंगी।
हम्म।
और एक बात बताना चाहेंगे, हटनिया तालाब में जो तमाम जो व्यवस्थाएं हैं वो भारतीय युवक समिति जो है उनके द्वारा किया गया है। मतलब यहाँ जितनी भी जो व्यवस्थाएं हैं वो भारतीय युवक संघ के माध्यम से किया गया है और ये लोग कई वर्षों से जो है हटनिया तालाब को सजाते हैं और किसी भी तरह का किसी को कोई परेशानी नहीं हो उसके लिए ये लोग तैनात रहते हैं। तो अब जो है जो धीरे धीरे समय जो है काफ़ी नज़दीक आ रहा है और अब थोड़ी देर के बाद जो है यहाँ पे तमाम जो छठ व्रती हैं एक एक करके पहुँचेंगे और इस तालाब की जो रौनक है वो देखते बनेगी, क्योंकि यहाँ आम से लेकर खास लोग यहाँ पे मौजूद रहेंगे। तो ये आ, ये तमाम जो चीज़ें हैं यहाँ पूरी तरह से दुरुस्त कर ली गई हैं और ऐसे में ये हम जरूर कहेंगे कि रांची रांची के जो तमाम तालाब हैं, कुछ हमारे साथ एक आध जो श्रद्धालु हैं वो लोग जुड़ रहे हैं तो उनसे बात करते हैं।
जी हम्म।
बताइए, क्या आप यहाँ आई हैं, क्या उम्मीद लेके आई हैं?
यहाँ उम्मीद लेके आए हैं कि यहाँ का पूजा पाठ जो भी होता है बहुत अच्छे से होता है और यहाँ का मनोकामना भी पूरा होता है, इसीलिए हम लोग हमेशा इस घाट पर आते हैं और बहुत अच्छा भी लगता है। यहाँ के जो बनाए हुए हैं जो बहुत अच्छे से सभी लोग बनाते हैं, बहुत अच्छे तरीके से।
तो ये देखिए लोग जो हैं धीरे धीरे अब पहुंच रहे हैं और अब लोग अब अपनी जगहों को पहले से आरक्षित भी कर रहे हैं क्योंकि समय कम है।
जी।
और ऐसे में ये जरूर हम कहेंगे कि ये एक, एक बार तस्वीर थोड़ा हम फिर से एक बार दिखलाना चाहेंगे।
जी जरूर।
आप देख सकते हैं तस्वीर जो है आ, सामने की जो तस्वीर है और एक, एक बार तालाब की तरफ भी यह अभय से कहेंगे कि एक बार जरा तालाब की तरफ भी जरा सा एक बार मुआयना किया जाए किस तरह की तस्वीरें हैं। आ, हमारे साथ जो श्रद्धालु हैं राजदा, वो एक छठ का गीत भी गाएंगी।
जी।
आ, आप आइए, आ, एक छठ का गीत गाना चाह रही है, गाइए।
जी।
काचे ही बांस के बहंगिया, बहंगी लचकते जाए, बहंगी लचकते जाए, होखना सूरज देव कनिया, बहंगी घाटे पहुँचाए, बहंगी घाटे पहुँचाए।
तो ये देखिए एक उत्साह है और इस इस पर्व को लेकर जो है हर कोई की एक श्रद्धा और भक्ति जो है वो देखते ही बनती है राजदा।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल, भक्ति भाव के साथ लोग यहाँ पहुंचना अब शुरू कर दिए हैं। अरविंद, वहां पर कितने की संख्या में श्रद्धालु छठ व्रती पहुंचेंगे, कोई अंदाजा लगाया गया है? क्योंकि और वहां पर और कितने ऐसे छठ घाट है जो छठ व्रतियों के लिए सजाए गए हैं?
देखिए, मैं बता दूं रायदा कि गिरिडीह के जिले का राजधनवार जो है ऐतिहासिक छठ घाट है और पूरे झारखंड स्तर पर यहाँ की अपनी पहचान है। जो दीवान टोला छठ घाट है या राजा घाट है, ये दोनों घाटों को दुल्हन की तरह सजाया संवारा गया है और ये भव्य सजावट की गई है कि रात में दुधिया रोशनी में पूरा नहाता है तो पता ही नहीं चलता कि दिन है कि रात है।
हम्म।
जो भी श्रद्धालु यहाँ आते हैं ठिठक जाते हैं। मैं बता दूं कि कल खरना के साथ ही यहाँ पर जब रात में मेला खोल दिया गया तो उसके बाद जो श्रद्धालुओं की भीड़ हुई तो रात को दो बजे तक लोगों की भीड़ रही, श्रद्धालुओं की भीड़ रही। आज आज जो छठवर्ती आएंगे अर्घ देने के लिए अस्तल अस्तलगामी सूर्य को, उसके बाद जो स्थिति बनेगी कि रात को, रात भर सुबह चार बजे तक मेला लगे, लगेगा और श्रद्धालुओं का लाखों श्रद्धालु आते हैं। सुरक्षा की बात की जाए तो चारों ओर बैरिकेडिंग की गई है ताकि बड़े वाहनों का प्रवेश को रोका जाए। तीन बजे के बाद से बड़े वाहनों का प्रवेश राजधनवार बाजार में रोक दिया जाएगा। इधर दीवान टोला के ऊपर नावाडी के और बैरिकेडिंग की गई है, उच्च विद्यालय की ओर की गई है और गांधी चौक में ब्रेकेटिंग की गई है ताकि बड़े वाहनों का प्रवेश ना हो। लाखों श्रद्धालु यहाँ आते हैं रायदा, जो ना सिर्फ झारखंड, बिहार बल्कि बंगाल के भी कोने कोने से, हर जिले से लोग यहाँ आते हैं और यहाँ की भव्य व अलौकिक सजावट को देखकर मंत्रमुग्ध होते हैं। तो अभी जो स्थिति बनी हुई है, व्यापक सुरक्षा की व्यवस्था की गई है, जगह जगह फोर्स की तैनाती की गई है। छठ घाट में ही कहा जाए तो लगभग 100 जवानों की तैनाती की गई है ताकि आने वाले श्रद्धालुओं को कोई दिक्कत ना हो। तो अब कुछ ही देर के बाद जो डाला लेकर आएंगे श्रद्धालु, जो छठव्रती, उनका आना शुरू होगा।
जी।
और घाट पर आप देख सकते हैं, घाट में व्यापक सफाई की व्यवस्था की गई है कमेटी के द्वारा। आपको एक बार दिखा सकते हैं कि किस तरह से छठ घाटों की सफाई की गई है। कहीं पर गंदगी का एक कंकड़ भी नहीं है, एक प्लास्टिक भी नहीं है। और सबसे बड़ी बात, आज पुलिस के जवानों ने थाना प्रभारी रुपेश सिंह की अगुवाई में 400 पुलिस के जवान उतरकर खुद सफाई का मोर्चा संभाले और स्थानीय समिति के साथ मिलकर सफाई किए हैं। तो पूरे घाट को चकाचक किया गया है ताकि यहाँ आने वाले छठव्रतियों को कोई दिक्कत ना हो। कपड़ा बदलने के लिए चेंजिंग रूम बनाया गया है। बड़े संख्या में श्रद्धालु यहाँ पर नारियल और फल का वितरण करते हैं डाला में। तो तमाम चीज़ों की तैयारी हो चुकी है। दूध का वितरण होगा, निःशुल्क दूध का वितरण होगा विभिन्न संस्थाओं के द्वारा। तो रायदा कहा जा सकता है कि राजधनवार का ऐतिहासिक छठ घाट पूरा तरह तैयार है और यहाँ पर आज और कल रात में लाखों श्रद्धालु पहुंचेंगे, जिसको लेकर सुरक्षा की भी व्यापक व्यवस्था की गई है।
जी। हम्म।
जी रायदा।
चलिए, रांची के बोड़िया नदी से इस वक्त हमारे साथ सहयोगी आकाश भार्गव भी मौजूद हैं। आकाश, ऐसा नहीं लगता कि जिला प्रशासन को वहां पर भी ध्यान देने की जरूरत है? ग्रामीण इलाकों में भी बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंचते हैं, लेकिन जो तैयारी जिला प्रशासन की तरफ से होनी चाहिए वैसी तैयारी नहीं देखने को मिल रही है।
देखिए राजदा, जहां तक बात जिला प्रशासन की है और जिला प्रशासन से सहयोग की बात है, तो यहां पर जिला प्रशासन का ग्रामीणों को किसी भी प्रकार का कोई सहयोग नहीं मिलता है। जो कुछ भी व्यवस्था होती है वह ग्रामीण खुद अपने स्तर से तैयार करते हैं, वो सारी व्यवस्था करते हैं।
जी।
यहाँ जो आवश्यक व्यवस्थाएं होनी चाहिए, चाहे वह घाटों की बात कर लें, चाहे लाइटिंग की बात कर लें, क्योंकि आमतौर पर अस्ताचलगामी भगवान भुवन भास्कर को अर्घ्य अर्पित करते करते शाम हो जाती है, धुंधलका छा जाता है, ऐसे में रोशनी की आवश्यकता होती है। तो रोशनी की जरूरतों को देखते हुए ग्रामीणों ने यहाँ अपने स्तर से, छठ पूजा समिति ने यहाँ अपने स्तर से लाइटिंग की व्यवस्था की है और कुछ साज सज्जा भी की गई है सड़कों के किनारे और आसपास के इलाके में कुछ साज सज्जा भी की गई है।
जी।
हालांकि जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि ग्रामीणों को कहीं से कोई बाहरी मदद नहीं मिल पाती है, जिसकी वजह से वो कोई बहुत ज़्यादा व्यवस्था कर सके, बहुत ज़्यादा इंतजाम कर सके, लेकिन स्थानीय युवा अपने स्तर से प्रयास करते हैं कि छठ व्रतियों को जो आवश्यक चीज़ें हैं, जो बेहद जरूरी जरूरतें हैं, उन्हें उनकी उनकी कमी न खले, इसके लिए विद्युत व्यवस्था की जाती है, तमाम तरह के इंतजाम किए जाते हैं। और यहाँ पर अभी तो लोगों का पहुंचना शुरू नहीं हुआ है, लेकिन जो छठ पूजा समिति से जुड़े हुए लोग हैं वो लोग लगातार यहाँ पूरी मुस्तैदी से तैनात हैं। उनके साथ साथ इनके जो स्वयंसेवक हैं, जो अन्य लोग हैं जो इनकी सहायता करते हैं, ये सारे लोग तैयार हैं छठ पूजा को बेहतर तरीके से संपन्न कराने के लिए। शाम के बाद कल सुबह तीन बजे से ही श्रद्धालुओं का, व्रतियों का आना शुरू हो जाता है। वैसे समय में भी रोशनी की आवश्यकता पड़ती है। तो ये लोग लास्ट आवर में यह सुनिश्चित कर रहे हैं कि श्रद्धालुओं को, व्रतियों को किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो, वो यहाँ आए तो आराम से भगवान भुवन भास्कर की आराधना कर सके।
जी।
तो इसके लिए जो बेहद जरूरी चीजें हैं उसके इंतजाम किए गए हैं। घाटों को गाय के गोबर से लीपा गया है ताकि कहा जाता है कि गाय का गोबर बेहद शुद्ध माना जाता है, तो गाय के गोबर से घाटों को लीप दिया गया है। जगह जगह लोगों ने केले के थंब अपने अपने स्तर से लगा रखे हैं। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा और अब भी दोहरा रहा हूं कि पानी की स्वच्छता सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि छठ जो है वह स्वच्छता का महापर्व है। स्वच्छता और शुद्धता का विशेष ध्यान रखा जाता है। तो आज की तारीख में जब शहर के ज्यादातर तालाब, ज्यादातर जल स्रोत पूरी तरह से दूषित हो चुके हैं, उनमें पैर रखना तक लोगों के लिए कठिन होता है।
जी।
इसके बावजूद व्रती मजबूरन उन्हीं तालाबों में, उन्हीं जलाशयों में जाते हैं और भगवान की आराधना करते हैं। लेकिन यहाँ की सबसे खास बात यही है कि यहाँ का पानी बेहद स्वच्छ है, पानी बहता हुआ पानी है, तो इस पानी में उतरने से किसी को परेशानी नहीं होगी।
जी।
और यह नदी बहुत ज़्यादा यहाँ पर घाट के आसपास गहराई भी नहीं है, इसलिए यहाँ एनडीआरएफ या किसी भी प्रकार की अन्य उस प्रकार की सुरक्षा की जरूरत नहीं है। और तमाम ग्रामीण यहाँ, चूंकि ग्रामीण इलाका पड़ता है, तमाम ग्रामीण खुद भी तैरना जानते हैं, इसलिए यदि कहीं कोई उस तरह की अनहोनी होने की आशंका भी दिखती है तो यहाँ पर किसी प्रकार का कोई बड़ा खतरा नजर नहीं आता है।
जी।
जिला प्रशासन की ओर से सहयोग के तौर पर कुछ सिपाही यहाँ मुहैया कराए जाते हैं। हालांकि अब तक जो इनका अनुभव है, यहाँ पर जो छठ पूजा समिति से जुड़े हुए लोगों का अनुभव है कि अब तक इस प्रकार की कोई भी बात नहीं हुई जब इन्हें प्रशासन की सहायता लेनी पड़े, प्रशासन का सहयोग लेना पड़े। तो इस तरह से देखा जाए तो ग्रामीण इलाकों में जिस प्रकार से प्रशासन को ध्यान देना चाहिए या फिर अन्य जो ग्रामीण इलाके की पंच, पंचायती राज इकाइयां हैं उन्हें जिस तरह से ध्यान दिया देना चाहिए, उनके स्तर से ध्यान नहीं दिए जाने की वजह से बहुत बेहतर व्यवस्था नहीं है। लेकिन एक बार फिर से मैं कहता हूं कि यह व्रतियों के लिए एक आइडियल डेस्टिनेशन इस मायने में जरूर है कि यहाँ का पानी बेहद साफ और स्वच्छ है शहर की के तालाबों की तुलना में। आप, आपने देखा होगा कि किस तरह से शहर के कुछ तालाबों में लोग मोटर से पानी भरने का काम कर रहे हैं।
जी।
चुटिया के नायक तालाब की बात कर लें या कुछ अन्य तालाबों की बात कर लें तो उनमें पानी है ही नहीं। वैसी स्थिति में, वैसी विषम परिस्थितियों को देखते हुए यदि व्रती चाहें तो अभी भी काफी समय है आकर के यहाँ, और काफी बड़ा घाट है, और एक दूसरे का सहयोग करते हुए चाहें तो उन्हें यहाँ भगवान भुवन भास्कर की आराधना करने में कोई परेशानी नहीं होगी। इसलिए इसे एक बेहतर विकल्प के रूप में नहीं बल्कि मेरे ख्याल से इसे पहली चॉइस के रूप में भी यदि व्रती लेते हैं तो यह उनके लिए काफी बेहतर होगा। राजदा।
चलिए गिरिडीह से सहयोगी अरविंद भी हमारे साथ है। अरविंद, जिस तरीके से अब समय धीरे धीरे ढल रहा है, जो छठ व्रती हैं उनके परिजन अब वहां धीरे धीरे पहुंच रहे हैं, तो माहौल एक अलग ही माहौल देखने को मिल रहा होगा।
जी राजदा, मैं बता दूं कि छठ घाट में जगह लेने को लेकर लोग आने लगे, जो छठ कर रहे हैं वे अपना स्थान सुरक्षित करने के लिए यहाँ पर पहुँच रहे हैं। उनके लोग आके यहाँ पर वस्त्र बिछाकर अपनी जगह को सुरक्षित कर रहे हैं।
शायद आवाज नहीं पहुंच पा रही है। अब अंजनी, राज्यपाल वहां कितने बजे तक पहुंचेंगे, कोई जानकारी मिल पाई है?
यहाँ पे जो है राज्यपाल लगभग ये चार बजकर पचास मिनट में यहाँ पहुँचेंगी और यहाँ लगभग पंद्रह मिनट का उनका जो समय है वो निर्धारित किया गया है। तो यहाँ तमाम तरह की जो तैयारी है वो पूरी है। और राज्यपाल महोदय जहाँ बैठेंगी वो भी हम आपको दिखलाना चाहेंगे। यहाँ से तस्वीर आप देख सकते हैं और ये सामने जो है वो यहाँ बैठने की व्यवस्था यहाँ पे की गई है। तो ये ये तस्वीर आप देख सकते हैं। और, और थोड़ा कैमरा पैन हो रहा है। तो ये सामने जो आप देख रहे हैं यही ये जगह बनाया गया है। राज्यपाल डॉक्टर द्रौपदी मुर्मू यहीं पे बैठेंगी और 15 मिनट का उनका समय जो है वो निर्धारित किया गया है। और यहाँ जो हटनिया तालाब में जो लोग लगे हैं इन लोगों से भी भारतीय यूथ संगठन जो है लगातार यहाँ पे पूरी तैयारी करते हैं। इन लोगों से भी बात करेंगे, थोड़ा इधर आएंगे। ये भारतीय यूथ संगठन के लोग हैं, यही लोग पूरी तैयारी करते हैं। क्या क्या व्यवस्था आप लोगों ने की है?
बहुत विस्तृत रूप से इस बार व्यवस्था की गई है। जैसा कि आप देख सक रहे हैं, चारों तरफ से बैरिकेटिंग की गई है तालाब के चारों ओर। साथ ही महिलाएं छठ व्रतियों के लिए चेंज रूम का निर्माण तालाब के चारों तरफ करवाया गया है। बच्चों के लिए विशेष नाव में दस्ता चलता रहेगा कि बच्चे कहीं या कोई महिला व्रती पुरुष व्रती हो वो स्लिप करके ना जाए। बोट से भी पूरा पेट्रोलिंग अंदर से तालाब के होते रहेगी। फूल की सुगम व्यवस्था की गई है। सारा वातावरण एकदम पवित्र है। माननीय राज्यपाल महोदया भी आने वाली हैं, उनके लिए भी हम सारी तैयारी पूरी कर चुके हैं और सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम रखे हैं। बेसिकली हमारा नज़र रहेगा कि किसी भी प्रकार की दुर्घटना पेश ना आए।
देखिए, एक बड़ी चुनौती भी होती है क्योंकि हजारों की संख्या में लोग आते हैं और इनके लगभग सौ के करीब कार्यकर्ता हैं जो चप्पे चप्पे पे रहेंगे और पिछले कई दिनों से ये लोग अपना लगातार मेहनत कर रहे हैं और जिसके वजह से तमाम चीज़ें जो हैं बहुत ही अच्छी व्यवस्था है। पानी भी जो है रास्ता स्वच्छ पानी है, तो यहाँ जो भी छठ व्रती आएंगे उन्हें किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। तो अब जो है निकट धीरे धीरे जो समय है वो नज़दीक आता जा रहा है और अब जो लोग हैं धीरे धीरे छठ व्रती लोग आने भी लग गए हैं। तो अब क्योंकि सिलसिला जो है अब शुरू हो गया है, तो इन चीज़ों को लेकर यदि हम देखते हैं, देखिए सामने जो है धीरे धीरे लोग पहुंच रहे हैं और अपनी अपनी जगह भी ले रहे हैं, क्योंकि भीड़ भी काफ़ी हो जाती है और ऐसे में तमाम जो व्यवस्थाएं की जाती है उस व्यवस्था को, को बेहतरीन करने में तमाम लोग लगे रहते हैं।
जी।
तो एक, एक जो सामूहिक जो योगदान है, लोगों का योगदान यहाँ पर दिखता है और कई लोग स्वेच्छा से यहाँ पे आ, काम करते हैं, क्योंकि लोक आस्था के महापर्व में लोगों की आस्था और विश्वास जो है पहले से काफ़ी बढ़ी भी है।
और साथ ही साथ जमशेदपुर से।